जनिवार को पप्पू यादव की जाब पार्टी में बड़ी टूट देखने को मिली है जहां आरजेडी ने सेंद मारी करते हुए 200 जाब कारे करताओं को अपनी पार्टी में शामिल करा लिया है आपको बता दे कि पटना इस्तेत आरजेडी प्रदेश कारेले में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जग्दानन सिंग ने सभी जाब कारे करताओं को आरजेडी की सदस्यता दिलाई इस दोरान जग्दानन सिंग ने नितीश सरकार पर हमला बोलते हुए आरजेडी को मजबूत पार्टी करार दिया है इस दोरान मौके पर आरजेडी के राष्ट्री ये महासचीव श्याम रजक साहिद पार्टी के कईनेता और कारे करता मौजूद रहे आरजेडी का दामन थाम लिया है और इतनी बड़ी टूट आज जन अधिकार पार्टी में हुई है इस पर जन अधिकार पार्टी के तरफ से क्या कुछ सामने आ रहा है आपके थे और अब वो आरजेडी में शामिल हो चुके हैं और इस तरह की जो लगातार विपक्ष जो है लगातार दावे कर रहा था यहां पर की टूट होने वाली है इतनी बड़ी और यह सतापक्ष में टूट की बात यहां पर और देखा जाए तो विपक्ष ही एक तरीक मरता से बाग में जो अरजेडी है इसमें जो बहुत सारे जो पार्टी है उनके लोग शामिल हुए कुछ दिन पहले ही रस्लेग संता इरेश पी के रिज्वी जो नेता भी ढूप शिपicial टेशिंश्मेल हुए आज ज जाब के करके अद्द घुन है जो पार्टी के नेटा वो शामिल ने हुए चाहे वो पपु यादव हो चाहे उपिंदर कुश्वा हो लेकिन उनके जितने भी कारे करता है वह सारे लोग आरजेडी में शामिल हो चुके हैं कहीं न कहीं आरजेडी जो पार्टी है वो ज्यादा मजबूत होई है बिहार में अलाकि पहले नंबर की प प्रश्ट्रिय जन्नता दल में शामिल हो गया है प्रदेश अध्यक्ष जग्दानन सिंग ने उन्हें पार्टी के सदस्यता दिलाई है और इस दौरान जग्दानन सिंग ने कहा है कि आरजेडी में 200 कारे करताओं के और आने से पार्टी और भी मजबूत हो गई है